नमस्कार दोस्तों, सौ Takka Solution चैनल में आपका स्वागत है। आज आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि कुछ वेबसाइटें जो हैं आप Internet Explorer के अंदर खोलना चाहते हो लेकिन आप खोल नहीं पाते हो क्योंकि window 11 आ चुका है। Window 11 के अंदर Internet Explorer 11 नहीं है, जिसके कारण बायोमेट्रिक जो है वो काम नहीं कर पा रही है। इसके लिए आप क्या करें, किस प्रकार से आपको setup करना है, वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। इसलिए आप जो है अच्छी प्रकार से सुने और पूरा वीडियो स्टेप बाय स्टेप देखें। तो सबसे पहले तो हम हमें क्या करना है, गूगल में सर्च करना है nine six eight zero six zero two nine one five, enter दबाना। यहाँ पे फिर एक सबसे ऊपर ही ऊपर लिंक आएगा। ये चार पांच लिंक देखिए, स्टार्टिंग में चार लिंक हैं, वो चारों लिंक मेरे ही हैं, चारों के चारों। तो सबसे पहले आपको ऊपर ही ऊपर जो लिंक आता है इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही ये मेन website जो है वो खुल जाएगी। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन हैं जिसमें आप टेक्निकल सपोर्ट पे क्लिक करते हो तो इसमें बहुत सारी जो डिटेल्स हैं वो मेरे द्वारा दी गई है। मैं किस प्रकार से काम करता हूँ, क्या-क्या प्रोसेस है, क्या-क्या रूल्स हैं जो हैं, अपनी समस्याएं जो है वो मेरे से हल करवाते हो तो उसकी क्या-क्या रूल हैं वो सारे यहाँ पे लिखे गए हैं, उनको आप पढ़ लीजिए, उसके हिसाब से मैं कार्य करता हूँ। तो ये टोटल जो चीज़ है आपके सामने है। तो ये सारा टेक्निकल सपोर्ट ऑप्शन के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अब आपको इसके नीचे just software A to Z option है, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करना है। कई बार क्या है, साइट में मेंटेन रखता हूँ तो अपडेट करता हूँ तो हो सकता है ऑप्शन कभी कभार ऊपर नीचे आपको देखने को मिल जाए, लेकिन ऑप्शन ज़रूर मिलेगा। तो यहाँ पे ये बहुत सारे ऑप्शन हैं, बहुत सारे software हैं, ये देखिए सब software दिए गए। यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि यहाँ पे लास्ट में अभी लिखा है ie tab helper, इसके ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करते हो तो ये कुछ फाइलें वो डाउनलोड करनी है आपको, मैं डाउनलोड कर लेता हूँ। चलिए अभी डाउनलोड हो रहा है, ये डाउनलोड हो गया, ठीक है। अभी जो एरो का निशान दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है और शो in फोल्डर पे क्लिक करना है, ठीक है। शो in फोल्डर पे हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद इसको हम राइट क्लिक करना है और एक्सट्रैक्ट आल पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे फिर नीचे एक्सट्रैक्ट का ऑप्शन पूछेगा तो इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे पासवर्ड पूछेगा, पासवर्ड आपको इसी वीडियो में देखने को मिलेगा। पूरा वीडियो ध्यान से देखना है, स्टेप बाय स्टेप देखना है। पासवर्ड के अंदर जिस प्रकार से एक एक अक्षर दिखाई देगा आपको, जैसे जेड है, ए है, बी है, सी है, जेड है, जो भी है वो एक एक अक्षर, जैसे पासवर्ड है डैश, फिर आप आगे एक अक्षर, वो सारे के सारे मिला करके एक साथ लिख देना है, पासवर्ड बन जाएगा। तो यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल रहा हूँ, इसका पासवर्ड डाल दिया है, ओके किया, पूरी जो फाइल है वो एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। ये यहाँ पे गया, देखिए ये नीचे आ गया, ठीक है। इसके ऊपर डबल क्लिक किया, इसमें दो फाइलें मिलेंगी। सबसे पहले ऊपर वाली फाइल को रन करवाना है, ie tab helper जो है इसको रन करवाना है और नेक्स्ट करना है। अब ये ऑप्शन आपको दिखाई नहीं देंगे क्योंकि आपके कंप्यूटर में ये नहीं होगी, ठीक है। तो मेरे से ये सिस्टम में ये पहले से install है, फिर भी मैं इसको रिपेयर पे क्लिक करता हूँ और ये इस प्रकार से स्टेप ले रहा है। आपके सिस्टम में यदि पहले से नहीं है तो उस कंडीशन में ये फाइल जो है आपको आपसे सीधी ही रन अप हो जाएगी, ठीक है। उसके लिए आपको रिपेयर नहीं करना है। इस प्रकार से आपको फिनिश करना है। फिनिश करने के बाद में हमें इस फाइल का काम हो चुका है। अब आपको गूगल क्रोम खोलना है और गूगल क्रोम में यहाँ ऊपर ही ऊपर डालना है ie tab, इसके ऊपर इंटर दबा देना। सबसे टॉप में ऑप्शन आएगा, ये लिंक भी दे रखा है यहाँ पे, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करोगे तो इस प्रकार से ये सारा जो आपके सामने एक्सटेंशन खुल जाएगा। थोड़ा पेज डाउन हो रहा है। यहाँ पे ऐड टू क्रोम पे क्लिक करना है, ठीक है। ऐड टू क्रोम पे क्लिक करोगे, कुछ टाइम तक चेकिंग चलेगी और ऐड एक्सटेंशन नाम आएगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद ये यहाँ पे आगे स्टेप बढ़ाएगा, लेकिन आपको कुछ नहीं करना है, ये काम हो गया इसका। अब यहाँ पे ये देखिए इस प्रकार से ये ऑप्शन दिखाई दे रहा है एक्सटेंशन वाला, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे ये पिन मार्क का निशान है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ पे Internet Explorer का आइकन बन जाएगा, ठीक है। दोबारा बता देता हूँ, जैसे मान लो ये इस प्रकार से आपके सामने स्क्रीन खुलेगी, यहाँ पे एक्सटेंशन वाला ऑप्शन मिलेगा और यहाँ पे पिन वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक कर देना। एक बार क्लिक करोगे तो वापस आ जाएगा, या दोबारा क्लिक करोगे तो वो हाइड हो जाएगा, इस प्रकार से रहेगा। हो गया इसका काम। अब यहाँ पे आई Internet Explorer का बना है तो इसके ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही इस प्रकार से पेज खुलेगा, थोड़ा सा टाइम लेगा, कोई दिक्कत नहीं है, प्रोसेस चल रही है अपनी। पासवर्ड आपको इसी वीडियो में मिलेगा। पहला अक्षर पासवर्ड का बड़ा है, जेड जो आपको दिखाई दिया होगा, और बाकी सब छोटे अक्षर हैं। ठीक है, पहला अक्षर बड़ा है, बाकी सब छोटे अक्षर हैं। ये ऑप्शन इस प्रकार से दिखाई देंगे। यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन मिला मिलेगा। सेटिंग्स के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे नीचे चलना है फिर लास्ट में, और यहाँ पे IE 11 लिखा होगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक है, अब इस पर क्लिक करने के बाद में एक मिनट आपको कुछ नहीं करना है, ये पेज रिफ्रेश होगा ऑटोमेटिक, और जब तक ऑटोमेटिक रिफ्रेश नहीं होगा तब तक आप कुछ नहीं करोगे। ये काम हो गया। इसके बाद मान लीजिए ये website है, हम इसको कॉपी कर लेते हैं, और जो मैंने अभी डाउनलोड करवाया था उसमें एक ये ऑप्शन दूसरी फाइल मिलेगी, टेक्स्ट फाइल, इसके ऊपर क्लिक करके एडिट कर लेना है। और यहाँ पे बराबर का निशान है, इसके आगे जो भी website आपको Internet Explorer की खोलनी है उसको कॉपी कर देना है, ये पूरा लिंक बन जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे फिर पूरी कॉपी कर लेनी है। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पे उसको डालते हैं, यहाँ हम इसको शॉर्टकट भी बना सकते हैं। यहाँ शॉर्टकट बनाओगे तो यहाँ पे ऐड पेज पे क्लिक करना है, और ऐड पेज पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो भी साइट है उसका नाम दे देना है। ठीक है, और यहाँ पे हमने जो लिंक पेस्ट किया था उसको हम पेस्ट कर देते हैं, तो लिंक कॉपी किया था। अब इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे तो वो एक्सप्लोर में खुलेगा। ये देखिए, ये साइट अभी एक्सप्लोर में खुली है। तो इस प्रकार से आप जो है कोई भी साइट जो है, जैसे यहाँ पे कोई दूसरी साइट खोलनी होती, ठीक है, मैं अभी मैं और दिखा देता हूँ। ये देखो, ये मैंने चार पांच लिंक दिए हैं, सभी लिंक एक ही हैं, कॉपी कर रखा है। जितनी जितनी साइटें खोलनी है बराबर के आगे यहाँ ध्यान रखना है, स्पेस नहीं होना चाहिए, स्पेस हो जाएगा तो समस्याएं आएंगी। तो इस प्रकार से आप कितनी ही वेबसाइटें जो हैं, कितनी वेबसाइटें जो हैं इसके आगे पेस्ट करो और लिंक बन जाएगा। सूचना अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you.